जेहीं दोस्तों स्वागत आप सभी का आपके अपने परिवार हिमरेक्षे की यूटूब चनल पर कैसे आप सभी उमीद करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे आज हम इस वीडियो में बात करेंगे हिमाचियल परदे स्टेट कोपरेटे बेंक जूनियर कलर्क पोस्ट के लिए एकस्पेक्टेड कटोफ क्या रहने वाली है आप अंदाजा लगा सकते हो कि यदि आपके इसके उपर मार्क्स है या फिर ये मार्क्स जो आपको बताने जा रहा हूँ यदि ये मार्क्स हैं तो वेल और गुड आप मेंस की त्यारी बेजिजक अराम से कर सकते हैं ठीक है जी इसके अलावा मेंस के लिए कितने कैंडिडेट ये बुलाने बाले हैं ये भी बात हम इस वीडियो में आपको बताएंगे यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन चुरूर प्रेस करें चलो सबसे पहले बात होगी कि इस वार बकैंसिस कितनी थी देखिए आप दोसो बती बकैंसिस की भूल ना करें डोसो बती बकैंसिस जो थी वो सबको कुल मिला कर कोटे वाले और ड्रेक्ट रुक्रूट्मेंट की थी जो आपकी fight है आपका competition है वो सिर्फोर शिर्फ 58 158 158 बकैंसिस पर आपका direct competition है कोटे वाले तो भूल जाओ ठीक है ये आपकी बकैंसिस बजती है 158 समझ गए अब जनल के लिए अगर कंपिडिशन लड़ रहे हो तो 54 वकैंसे से EWS के लिए 11 इसके लावा SC, ST, OVC सब कुछ आप देख सकते हो अब कुल मिलाकर बात ये है कि मेन के लिए मेन एक्जाम के लिए आपका कितना कैंडिडेट, शोर्ट लिस्ट होने वाला है कितने कैंडिडेट को बुलाना ये बुलाएंगे ये देख लो, इन्होंने एक नोट बना कर लाएं लिखी थी कि हम बुलाएंगे बेकेंट बेकेंसिज के 10 गुना बच्चे हम मेन्स एक्जाम के लिए 1580 ये तो पक्की हैं ये तो बुलाएंगे 1580 बन्दे जो हैं ये तो पक्का बुलाएंगे इसके लावा कई वार होता है कि आपका स्कूर 3-4 बच्चों का टाई है मेन्स 3-4 बच्चों के 79, 79, 79 है 78, 78, 78 है इस परकार से यदि हुआ तो आप मोटा मोटा ये मान के चलो कि आपका 1700 पलस स्टूडेंट जो है कैंडिडेट जो है मेन में बैठेगा मोटा मोटा ये जान लो समझ गे इतनी छोटी सी बात वी क्लियर अब बात करते हैं एक्सपेक्टेड कटोफ की आपकी क्या रहने वाली है सबसे मेन सबसे बड़ा स्वाल आप सभी के लिए ये है जिसके लिए आप सभी ने इस वीडियो को क्लिक करा है ठीक है अब ये है कैटगरीज इसके लावा EWS या फिर सब कैटगरी भी है इनकी यदि मैं जैनल की बोलो तो बाकी जो भी कैटगरीज होंगी इससे नीचे ही होंगी गटव ठीक है जैनल की सबसे हाई जाती है जैसे इसकी जाएगी जैसे हमने पिछले कल आपने देखा होगा YouTube पर Instagram पर Facebook पर फिर आप टेलीग्राम पर देख सकते हो हमने एक पोल कंड़क्ट करा था उसको अनलाईज करके और आपके कोमेंट या फिर आपके परसनल DM देखकर हमने अंताजा लगाया है कि आपकी जैनल की इस वार जाएगी 85 प्लस माइनस 2 ठीक है जी ये कट ओफ रहनी वाली है इस वार जनल की समझ गए then ST की क्या रहेगी ST की रहेगी 80 प्लस माइनस 2 ठीक है ये रहेगी हमारी ST की कट ओफ EWS के लिए क्या रहेगी 77 प्लस माइनस 2 ये रहेगी हमारी EWS economical weaker section वालों के लिए 77 प्लस माइनस 2 प्लस माइनस 2 क्या मतलब हुआ कि 75 भी हो सकती है और प्लस करके 79 ये इसके बीच हो सकती है आपकी कट ओफ यहां से अंताजा लगा सकती हो आप समझ के then OBC के लिए 75 प्लस माइनस 2 73 भी हो सकती है और 77 इसके बीच में कोई भी डिजिट आपका final में आ सकता है ठीक है और last SC बचा 75 प्लस माइनस 2 इन दोनों की OBC और SC की जो कट ओफ है ये बराबर जाती है हमेशा और हमेशा लगवग इनमें एका दुका एका पॉइंट का ही फरक रहता है ठीक है ये थी हमारी आज की वीडियो जिसमें हमने डिस्कस किया expected cut-off क्या रहेगी और मेंस के लिए कितने candidate बुलाए जाएंगे दोनों बातों पर चर्चा हो चुकी है अब भी तक आपने चैनल को सब्सकाइब नहीं किया है चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें जैसे बच्च में शियर करें अच्छा सा कॉमेंट करके बिताएं कि आज की वीडियो आपको कैसी लगी यूटूब के लाबा हम चार सोचल मीडिया हैंडल्स पर और भी है यासे होगा लिए हमारे टेलीग्राम पर मस्ट विजिट करना है यहां पर हर एक क्लास की फ्री अफ कोस्ट पीडियेफ दी जाती है इसलिए आपने यहां पर जरूर विजिट करना एक बार मिलते है नेक्स्ट वीडियो के साथ आप खुश रहिएगा पढ़ते रहिएगा धन्याबाद जैहिन जै हिमाचल